दोस्तों welcome back to my channel. तो दोस्तों आज की इस वाली वीडियो में अपन बात करने वाले हैं महिंद्रा की थार के बारे में। तो भाई इस गाड़ी को है ना इंट्रोडक्शन की कोई ज़रूरत नहीं है। तो भाई आज अपन बात कर लेते हैं इसके रेंट के बारे में, क्या क्या इसमें डाउनग्रेड हो गए हैं लॉन्च होने के बाद। आज की इस वाली वीडियो में इसी गाड़ी के बारे में बात करते हैं। तो चलते हैं इस गाड़ी की तरफ। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इस गाड़ी की प्राइसिंग के बारे में। तो प्राइस लगभग स्टार्ट होती है गाड़ी साढ़े तेरह लाख एक शोरूम से आपको स्टार्टिंग इस गाड़ी की देखने को मिलती है। स्टार्टिंग करते हैं दोस्तों इस गाड़ी की फ्रंट से। फ्रंट की बात करते हो आपको जो है बॉक्सी डिजाइन देखने को मिलता है, थार का कैरेक्टर आपको इसमें मिलता ही है देखने को। फ्रंट में आपको जो है सिल्वर कलर की स्किड प्लेट देखने को मिलती थी, वो अब हटा दी गई है, पता नहीं क्यों हटाई है, इतना बड़ा कोई कॉस्ट इसमें ऐड नहीं हो रहा था और गाड़ी का लुक भी काफ़ी इनहांस कर रहा था। कोई बात नहीं, हटाई है भाई, कंपनी की मर्जी। की की बात कर ले तो की आपको वही एक्स you seven hundred में की आती है, वैसी की आपको देखने को मिलती है। लॉक अनलॉक और एक बटन दबाने से आपका हॉर्न बजने लगेगा। और एक्स you seven hundred में जैसी की आती सेम वैसी की मिलती है। नया लोगो आपको इसमें देखने को मिल जाता है। कार की बात कर ले तो भाई फ्रंट में आपको जो है महिंद्रा की बेजिंग मिलती है, वो काफ़ी टाइम से आई रही है, वैसी आपको बेजिंग देखने को मिल जाती है इस गाड़ी में। नीचे आप देखें तो आपको ग्रिल देखने को मिल जाती है, मैश ग्रिल आपको इसमें देखने को मिलती है। हेलोजन सेटअप आपको देखने को मिलता है। आफ्टर मार्केट भाई इसमें काफ़ी काफ़ी अच्छे ऑप्शन आने लग गए आजकल। इंडिकेटर आपको दिया गया है, डे टाइम रनिंग डीआरएल उसके ऊपर ही दी गई है। नीचे आपको भाई फॉग लैम्प दिया गया है और बाकी आपको पूरा ब्लैक दिया गया है। यहीं आपको इसके सिल्वर कलर की स्किड प्लेट आती थी, पर अब आपको ब्लैक दे दिया गया है। थार की आपको बेजिंग मिल जाती है, लाइसेंस प्लेट की आपको जगह मिल जाती है। अंडर बॉडी देखें तो भाई अंडर बॉडी काफ़ी अच्छी क्लीन पैकिंग दी गई है गाड़ी में, उसमें कोई दो राय नहीं है। दो सौ छब्बीस एम एम आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, काफ़ी बड़ा अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें देखने को मिलता है। ऊपर की साइड चलते हैं दोस्तों, तो ऊपर आपको सबसे पहले वाइपर देखने को मिलता है। एरोटीन वाइपर आते हैं, वॉशर की प्लेसमेंट भी आपको यहीं दी गई है। पर्टिकुलरली ये वाला वेरिएंट आपको हार्ड टॉप देखने को मिलता है, सॉफ्ट टॉप का भी आपको ऑप्शन इसमें देखने को मिल जाएगा। साइड में आप फेंडर पे आपको इंडिकेटर दिए गए हैं। अलॉयज की बात करें तो काफ़ी अच्छा ग्रे कलर का आपको अलॉय दिया गया है। डिस्क ब्रेक दिए गए हैं फ्रंट में, सी एट के आपको टायर देखने को मिल जाते हैं इसमें। फ्रंट में ड्रम ब्रेक, रियर में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है। टायर साइज की बात करें तो दो सौ पचपन पैंसठ आर अठारह का आपको टायर साइज मिलता है। सस्पेंशन टेबल भी काफी अच्छा दिया गया है। तो भाई ऑफ रोडिंग में इस गाड़ी को कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। यह आपको एसेसरी का पार्ट देखने को मिल जाता है। साइड में आप देखें तो आपको एम हॉक इंजन की बेजिंग और 130 हॉर्स पावर लिखा हुआ मिल जाता है। एंटीना भी आपको यही दिया गया है। साइड मिरर की बात करें तो भाई साइड मिरर काफी स्क्वायरिश से आपको मिरर देखने को मिल जाते हैं। थार की आपको इसमें बेजिंग मिल जाती है। ऊपर आप देखें तो आपको रेन वाइजर देखने को मिल जाता है। डोर लॉक काफी आपको ट्रेडिशनल डोर लॉक मिलता है, पुराने जमाने में आता था वैसा डोर लॉक आपको देखने को मिलता है। इंटीरियर की बात करें तो एक झलक काफी अच्छी है। महिंद्रा का आपको नया लोगो मिल जाता है जो कि अब गाड़ियों में आएगा, महिंद्रा की सारी एसयूवीज में आपको देखने को मिल जाएगा। रियर में आपको मैंने जैसा बता ही दिया, रियर में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाते हैं। अलॉय काफ़ी अच्छा दिया गया है, ये डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। काफ़ी लोग अलॉय स्कॉर्पियो के हटा के इसके लगा रहे हैं, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, अलॉय काफ़ी अच्छा दिया गया है। लॉक की बात करें तो आपको 57 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, 15 लीटर का आपको D E F diesel exhaust fluid का आपको टैंक देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं दोस्तों इस गाड़ी की रियर प्रोफाइल की तरफ। तो भाई रियर प्रोफाइल भी देखें ना तो चारों तरफ से गाड़ी काफी अच्छी लगती है, किसी भी एंगल से देखो भाई गाड़ी कहीं से भी निराश नहीं करती है।
रियर की बात करें तो वही आपको बॉक्सी डिजाइन इसमें देखने को मिलता है। एक जो अच्छी चीज लगी इस गाड़ी के बारे में कि भाई आपको टेल गेट पे स्टेपनी टायर माउंट होता हुआ देखने को मिलेगा। ये जो एक पैटर्न है ना, पुरानी ऑफ रोडर्स का एक स्टांस है, वो इस गाड़ी में देखने को मिल जाता है, काफी अच्छा लगता है। और ये एक जो चीज है महिंद्रा ने मॉडर्निश तरीके से आपको यहाँ प्रेजेंट की हुई है, वो काफी अच्छी है। स्टेपनी टायर की बात करें तो आपको महिंद्रा का नया लोगो मिल जाता है, सीएट के टायर आपको देखने को मिल जाते हैं इधर। टेल लैम्प की बात करें तो टेल लैम्प में भी आपको एलईडी का इंसर्ट, इंडिकेटर और रिवर्स लैम्प आपको देखने को मिल जाता है। ऊपर वाले ग्लास की बात करें तो आपको वाइपर देखने को मिलता है, defogger, high mount stop lamp देखने को मिल जाएगा। नीचे देखे तो भाई आपको रिफ्लेक्टर मिलता है, ये एलईडी आपको देखने को नहीं मिलता है। यहाँ आपको दो पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाते हैं, जो कि मेरे हिसाब से ज्यादा होने चाहिए थे, पर ठीक है भाई, ज्यादा कम इलेक्ट्रॉनिक रहे तो ऑफ रोडिंग में कम दिक्कत आती है। नीचे आप देखें तो अंडर बॉडी भी काफी अच्छी तरीके से पैक की गई है गाड़ी की, उसमें कोई दो राय नहीं, महिंद्रा की फिट एंड फिनिश ठीक ठाक ही रहती है। अब चलते दोस्तों इस गाड़ी के बूट की तरफ। तो भाई बूट की बात करें तो आपको स्प्लिट टेल गेट देखने को मिलता है, मतलब दो पार्ट में खुलेगा ये। एक आपको डोर साइड में देखने को मिलता है, ग्लास आपका ऊपर साइड में खुलेगा, जो कि भाई ठीक है, काफी लोगों को प्रॉब्लम आती है पर ठीक है, ओके है। फोर सीटिंग का आपको अरेंजमेंट मिलता है, चार जने आपको जा सकते हैं। बूट की बात करें तो भाई आपको बूट के लिए स्पेस मिलता है इधर, मतलब आप दो है मिड साइज सूटकेस रख सकते हैं, बड़ा सूटकेस आप नहीं रख सकते हैं इधर। यह आपको डैशबोर्ड देखने को मिलता है। अब चलते हैं दोस्तों इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। इंटीरियर की बात कर लेते हैं, क्या क्या इंटीरियर में आपको इसमें देखने को मिल जाता है। और वारंटी की बात करें तो दो साल एक लाख किलोमीटर की आपको वारंटी इस गाड़ी में दी गई है। अब चलते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ और देख लेते हैं क्या क्या दिया गया है इंटीरियर में। इंटीरियर की बात करें तो बेसिक आपको डोर हैंडल देखने को मिल जाता है। डोर की बात करें तो भाई आपको ब्लैक कलर का पूरा रफ एंड टफ डोर देखने को मिल जाता है। ब्लैक कलर का ओपनर मिल जाता है, ओआरवीएम के एडजस्टमेंट, कुछ स्पेस आपको यहाँ दी गई है थार की ब्रांडिंग, और कुछ स्पेस आपको नीचे भी दी गई है। ये आपको डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है गाड़ी का, काफी अच्छा बढ़िया डैशबोर्ड दिया गया है गाड़ी का। सीट्स की बात करें तो भाई सीट्स में आपको हाइट एडजस्टमेंट और ये बैक रेस्ट एडजस्टमेंट दिया गया है। कार की बेजिंग आपको देखने को मिल जाती है, फुट रेस्ट आपको देखने को मिल जाता है। नीचे आपको एबीसी देखने को मिल जाता है, एक्सीलेटर क्लच ब्रेक, आपको स्पीकर देखने को मिलता है। और ये जो कंट्रोल है ये आपको जो है एमआईडी कंट्रोल करने के लिए दिए गए हैं। हेडलाइट का एडजस्टमेंट भी आपको इधर दिया गया है। यहाँ आप देखें तो भाई आपको जो है की स्टार्ट करने का स्लॉट दिया गया है, आपको मैनुअल की देखने को मिल जाती है इस गाड़ी में। अब चलते हैं दोस्तों इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। तो भाई इंटीरियर की बात कर लेना तो भाई इंटीरियर भी इस गाड़ी का काफी अच्छा है, रफ एंड टफ इंटीरियर दिया गया है। ओडोमीटर में सबसे पहले आपको वेलकम फीचर मिल जाता है, थार लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। और इंटीरियर में सबसे पहले अपन बात कर ले स्टीयरिंग व्हील की, तो भाई आपको नया बटरफ्लाई का लोगो मिल जाता है महिंद्रा का। यहाँ आपको है इंफोटेनमेंट रिलेटेड कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं और राइट साइड में आपको क्रूज कंट्रोल रिलेटेड कंट्रोल देखने को मिल जाता है। स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो भाई बिल्कुल राउंड आपको स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है सिल्वर एक्सेंट दिए गए हैं। टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। ओडोमीटर की बात करें तो आपको जो है एनालॉग ओडोमीटर देखने को मिल जाता है। बीच में आपको छोटी एमआईडी मिलती है। एमआईडी में आपको मेन मेन इन्फॉर्मेशन जैसे गाड़ी का क्या एंगल है, फ्यूल गेज है, टेम्परेचर गेज है, टायर प्रेशर है, वो आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। और ट्रिप्स ए बी क्या माइलेज दे रही है गाड़ी और ओडोमीटर आपको इस छोटी सी एमआईडी में देखने को मिल जाता है। साइड में बात करें तो आपको वाइपर के कंट्रोल, लाइट में बात करें तो आपको हेडलाइट के कंट्रोल देखने को मिल जाता है। ऐसा कुछ डैशबोर्ड देखने को मिलता है, काफी अच्छा डैशबोर्ड है। और अब बात कर लेते हैं अपन इस गाड़ी की इंफोटेनमेंट डिस्प्ले के बारे में। इंफोटेनमेंट में बात करें तो सबसे पहले आपको जो है टायर प्रेशर देखने को मिल जाता है, एप्पल कार पे एंड्रॉइड ऑटो इस गाड़ी में देखने को मिल जाएगा। और बात करें कुछ मेन मेन फीचर की इंफोटेनमेंट डिस्प्ले के बारे में तो भाई आपको जो है यहाँ पर टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक गाड़ी कितना टॉर्क प्रोड्यूस कर रही है, क्या स्पीड है और क्या एंगल में क्या एंगल है गाड़ी के, वो आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाएगा। ये आपके कुछ मेन मेन फीचर इंफोटेनमेंट के। नीचे आपको शॉर्टकट देखने को मिल जाएंगे इंफोटेनमेंट डिस्प्ले के रिलेटेड। और नीचे चले अपन इस गाड़ी में तो आपको जो है एसी वेंट दिए गए हैं, राउंड शेप में आपको एसी वेंट दिए गए हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं और आपको काफ़ी अच्छा मॉडिफिकेशन भी हो जाता है इसमें। एसी के कंट्रोल्स आपको दिए गए हैं, एसी ऑटोमेटिक एसी आपको इसमें नहीं दिया गया है। नीचे जो आपको है छः सात कंट्रोल दिए गए हैं, पूरे पूरे दिए गए हैं। पिछली बार जो थार थी पुरानी वाली उसमें आपको ये कंट्रोल आधे आधे दिए गए थे, अब पूरे दे दिए गए हैं। नीचे आपको ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है, एक माइक्रो यूएसबी दी गई है नीचे। नीचे आप देखें तो आपको फोर एच का लीवर आपको लीवर दिया गया है, एक आपको जो गियर का लीवर दिया गया है, विंडो का कंट्रोल आपको यही मिल जाता है, हैंड ब्रेक आपको दिया गया है, दो कप होल्डर, आर्मरेस्ट आपको इस गाड़ी में देखने को नहीं मिलता है। सीट की कंफर्ट की बात करें तो भाई ठीक ठाक आपको कंफर्ट देखने को मिल जाता है, यहाँ आपको ग्रेब हैंडल देखने को मिल जाएगा। नीचे आप देखें तो आपको ग्लो बॉक्स मिलता है, यहाँ सिर्फ आप गाड़ी के डॉक्यूमेंट रख सकते हैं, उससे ज़्यादा और कुछ नहीं रख पाएंगे आप इस गाड़ी में। ऊपर आप देखें तो आपको डिफॉगर दिया गया है, एक जो आप 99% पूरी गाड़ी देख सकते हैं यहाँ से। ये जो काफ़ी अच्छी चीज़ है, मतलब एक जो स्टांस है गाड़ी का वो काफ़ी अच्छा है। ऊपर आपको एक तरफ की वेनिटी मिरर मिल जाता है, एलईडी लाइट्स आपको इस गाड़ी में दी गई है। ऊपर आप देखें तो दो स्पीकर, दो ट्वीटर आपको दिए गए हैं, दो स्पीकर आपको आगे दिए गए हैं इस गाड़ी में। अब चलते दोस्तों इस गाड़ी की रियर सीट की तरफ, और रियर में देख लेते हैं भाई क्या क्या कंफर्ट दिया गया है इस गाड़ी में। भाई रियर में जो है हेल्दी पर्सन में थोड़ा प्रॉब्लम आएगा, जैसे मैं थोड़ा हेल्दी हूँ, मेरे को थोड़ा प्रॉब्लम आएगा नीचे जाने में, और बाकी स्लिम ट्रिम होंगे वो तो आराम से चले जाएंगे गाड़ी के अंदर। अब बात कर लेते हैं भाई स्पेस के बारे में। ऐसा कुछ फ्रंट डैशबोर्ड आपको इस गाड़ी के रियर सीट से देखने को मिलेगा। स्पेस की बात करें तो भाई ठीक ठाक स्पेस दिया गया है, ज़्यादा दूर मैं इस गाड़ी में ट्रेवल नहीं कर पाऊँ शायद, मेरे लिए अनकंफर्टेबल है यहाँ पे। और नीचे आपको कोई एसी वेंट नहीं दिया गया है। महिंद्रा का कहना है कि फ्रंट के एसी वेंट काफ़ी पावरफुल है, तो रियर में कोई एसी वेंट आपको इसमें प्रोवाइडेड नहीं मिलता है। साइड में आप देखें तो भाई आपको कपड़े वगैरह की फिनिशिंग देखने को मिलती है। फिट एंड फिनिश यार इसकी थोड़ी सही नहीं है, पता नहीं क्यों महिंद्रा ने, हालांकि कॉस्ट फैक्टर भी है। गाड़ी मतलब लॉन्च हुई थी तब सोलह लाख में हुई थी और अभी इस गाड़ी की प्राइस बीस लाख तक पहुंच गई है टॉप वेरिएंट की। रियर में आपको है हेडरेस्ट देखने को मिलता है, दो ही हेडरेस्ट मिलते हैं और रियर सीट के लिए थोड़ा अनकंफर्टेबल होगा। बेहतर यही होगा कि भाई इस गाड़ी को आप टू सीटर कंसीडर करें और किसी रेयर केस में आप चार जने बिठाए भाई गाड़ी का कंफर्ट रियर में थोड़ा क्लोस्ट्रोफोबिक लगेगा गाड़ी का। एक जो दोस्तों एक मेन चेंजेस हो गया इस गाड़ी के, मतलब अब जो महिंद्रा ने डिफरेंशियल लॉक, मतलब आप कह रहे हैं गाड़ी का डिफरेंशियल लॉक जो है अब ऑप्शनल कर दिया है। ऑप्शनल होगा तो ही ले पाएंगे। बेसिक जो mahindra thar है उसमें आपको अब रियर डिफरेंशियल लॉक का ऑप्शन आपको इस गाड़ी में देखने को नहीं मिलता है। एक जो चीज़ ये ख़राब की है महिंद्रा ने, पता नहीं भाई इसमें कोई ज़्यादा मतलब पहले ही गाड़ी इतनी महंगी कर दी है आपने और सोलह से बीस लाख हो गई है अब इसकी रेट, तो भाई अब इसमें डिफरेंशियल लॉक हटाने का मेरे को कोई सेंस नहीं लगता है।
इंटीरियर में भी आपको लंबा सपोर्ट हट चुका है इस गाड़ी में। ये थोड़ी कुछ ख़राब चीज़ें हैं, पर फिर भी लोग तो खरीदेंगे इस गाड़ी को। तो भाई आज की इस वाली वीडियो में इतने ही। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं अगली वीडियो में।